आज हम प्रिंसेस कट कुर्ती की drafting करना सीखेंगे। मेजरमेंट इस प्रकार है। Full length forty inch, across back fourteen inch, chest thirty six inch, waist thirty two inch, hip forty inch, sleeve length sixteen inch, bottom ten inch. सबसे पहले हम लेंथ निकालेंगे। लेंथ निकालने का फॉर्मेट हमारा इस प्रकार है। Full length plus seam allowance plus turning. Full length हमारी चालीस इंच है, आधा इंच सीम अलाउंस, टर्निंग कम ज्यादा अपने हिसाब से हम कर सकते हैं। यहाँ पर हम डेढ़ इंच करते हैं, forty two inch total length. जब हम cutting करेंगे तो हम इसी फॉर्मेट के हिसाब से cutting करेंगे। लेंथ हमारी है चालीस इंच। सबसे पहले हम लेंथ का निशान लगाएंगे। ये फोल्ड साइड है, यहां से यहां तक फुल लेंथ ली। उसके बाद अक्रॉस बैक लेंगे। अक्रॉस बैक हमारा चौदह इंच है। अक्रॉस बैक का हाफ करेंगे is equal to seven inch. Length line से अंदर की तरफ जाएंगे सेवन इंच पर। आर्म होल, आर्म होल निकालने का फॉर्मेट अक्रॉस बैक का half plus half inch is equal to seven point five, साढ़े सात इंच। साढ़े सात इंच आर्म होल के लिए डाउन आएंगे और ये रेखा खींचेंगे। चेस्ट के लिए Chest divide by four plus two inch, two point five inch, हम अपने हिसाब से जितना इसमें ऐड करना चाहे टू इंच से एक्स्ट्रा कर सकते हैं। थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड किया, nine inch plus two point five inch is equal to eleven point five, साढ़े ग्यारह इंच। थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड करने पर नौ इंच प्लस किया ढाई इंच, टोटल हमारा हुआ साढ़े ग्यारह इंच। चेस्ट लाइन हमारी साढ़े ग्यारह इंच निकल करके आई। ये चेस्ट लाइन के लिए निशान लगाना है। उसके बाद हम तीरे से डाउन आएंगे नेचुरल वेस्ट के लिए। नेचुरल वेस्ट हमारे यहाँ पर फोर्टीन इंच से स्टार्ट होती है। यहाँ पर हमारे थर्टी सिक्स चेस्ट है, फोर्टीन पॉइंट फाइव हम नेचुरल वेस्ट के लिए डाउन आएंगे। डाउन आकर के ऊपर से तीरे से नीचे डाउन आएंगे हम यहाँ पर, और ये कमर का निशान लगाएंगे यहाँ पर। ये हमने यहाँ पर कमर का निशान लगाया, ऊपर से नेचुरल वेस्ट के लिए आए और ये निशान लगाया। वेस्ट हमारी थर्टी टू है, waist divide by four plus two point five. Thirty two को फोर से डिवाइड किया, eight inch plus two point five ढाई inch is equal to ten point five, साढ़े दस इंच। यहां पर हम लेंथ लाइन से अंदर की तरफ निशान लगाएंगे साढ़े दस इंच पर और चेस्ट लाइन को वेस्ट लाइन से मिलाएंगे। ये मिलाने के बाद हिप निकालेंगे। हिप Hip divide by four plus one point five डेढ़ इंच। फोर्टी इंच को फोर से डिवाइड किया ten inch plus one point five किया डेढ़ इंच is equal to साढ़े ग्यारह, eleven point five. Hip line हमारी साढ़े ग्यारह निकल करके आई। यहाँ पर हमने हिप लाइन का निशान लगाना है। आर्म होल से, ये जो हमारी आर्म होल लाइन है उससे डाउन आएंगे हम fifteen inch, fourteen point five, fifteen inch तक हम डाउन आएंगे। यहाँ से फिफ्टीन इंच पे डाउन आएंगे और हिप का हिप लाइन का मार्क करेंगे। यहाँ पर हिप हमारी साढ़े ग्यारह ही, लेंथ लाइन से अंदर की तरफ हमने ये साढ़े ग्यारह पर निशान लगाया। विड्थ जितनी हमारी हिप है उतनी भी रख सकते हैं, हम ज्यादा बढ़ाना चाहें तो अपनी इच्छा अनुसार रख सकते हैं। हम यहाँ पर विड्थ जितनी हमारी हिप है उतनी ही रखेंगे। अगर हमें ज्यादा करनी है तो जितनी हमारी हिप है उसमें हम one point five one point five यानी डेढ़ इंच तक हम एक्स्ट्रा ले सकते हैं। अगर इक्वल रखना है हम इक्वल भी रख सकते हैं, जितनी हमारी हिप है उतना ही हम इसको रख सकते हैं। और इसको इस प्रकार वेस्ट लाइन को हिप लाइन से और हिप लाइन को विड्थ से मिला देंगे। ये करने के बाद नेक विड्थ निकालेंगे। नेक विड्थ निकालने का format chest divide by twelve, thirty six को ट्वेल्व से डिवाइड किया थ्री इंच, थ्री इंच हमारी नेक विड्थ निकल करके आई। थ्री इंच पर हमने यहाँ पर निशान लगाया। नेक लेंथ के लिए chest divide by six is equal to six, thirty six को सिक्स से डिवाइड करने पर सिक्स इंच, सिक्स इंच पर यहाँ पर निशान लगाएंगे। किसी भी प्रकार की कोई भी शेप हम बना सकते हैं।
तीरा डाउन आएंगे, यहाँ पर पौना इंच तीरा डाउन आएंगे और जो हमारी नेक विड्थ है उससे इस प्रकार से मिला देंगे। ये मिलाने के बाद जितनी हमारी आर्म होल की लेंथ बची है उसका हाफ करेंगे, आधा इंच अंदर की तरफ आएंगे और इसको जो हमने तीरा डाउन किया है वहां पर इस प्रकार मिलाएंगे। ये मिलाकर आर्म होल की शेप करेंगे। शेप करते हुए चेस्ट लाइन से ला करके हम मिला देंगे। ये हमारी फ्रंट आर्म होल की शेप है। बैक के लिए यही हाफ से उठाएंगे और शेप करते हुए चेस्ट लाइन से ला करके मिला देंगे। ये मिलाने के बाद ये जो हमारी गोलाई की है हमने आर्म होल की, या तो हम फॉर्मेट के हिसाब से chest divide by twelve plus one inch, यहां से chest divide by twelve plus one inch आएंगे इस तरीके से गोलाई पे ऊपर की तरफ, और जहां भी फोर इंच आएगा वहां पर निशान लगा लेंगे। दूसरा, जितनी हमारी ये गोलाई है, ये यहां से यहां तक की जितनी गोलाई है उसका हाफ करेंगे। हाफ करके जहां भी हमारी डॉट आएगी उस डॉट का हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। दो फॉर्मेट है, chest divide by twelve, chest divide by twelve plus one inch is equal to four inch, या फिर यहां से यहां तक जितनी गोलाई है उसका हाफ, ये हम डॉट का निशान लगा लेते हैं यहां पर। उसके बाद तीरे से डाउन आएंगे हम निप्पल पॉइंट निकालने के लिए, chest divide by four plus one inch, thirty six को फोर से डिवाइड करने पर nine plus one ten inch. इधर से चार इंच पर अंदर की तरफ आएंगे और यहां पर अपना रखेंगे स्केल और डाउन आएंगे हम टेन इंच। टेन इंच पर डाउन आने के बाद यहां पर यहां की दूरी जो हमारी ये लेंथ लाइन है अंदर की तरफ यहां पर आएंगे हम फोर इंच पर, नीचे आए टेन इंच पर। ये आने के बाद हमने ये निशान लगा दिया। अब जितने भी हमें नीचे तक यहां से लेंथ लाइन से अंदर की तरफ हमें चार चार इंच पर मार्क करना है। ये सारी हमारी हिप लाइन पे ये चार इंच, ये यहाँ पे विड्थ में भी चार इंच, चार इंच अगर हमने लिया है तो टोटली हमारी चार चार इंच अंदर की तरफ आएंगे, पांच लेना है तो पांच आएंगे। ये लेकर के इस डॉट को यहां से उठाते हुए जो हमारा पॉइंट है इस पॉइंट से मिलाते हुए इस प्रकार मिलाएंगे। ये मिलाकर के जो हम चार इंच अंदर की तरफ आए हैं उनको आपस में मिलाएंगे इस प्रकार, और नीचे तक जो विड्थ है हमारी वहां तक ले जाकर के इस प्रकार मिलाएंगे। ये जो हमारा विड्थ है यहां से यहां तक, ये है हमारा फोर इंच। फोर इंच कैसे आया था? Chest divide by twelve plus one inch, हमारा फोर इंच। हम यहाँ पर अपनी फाइव इंच भी रख सकते हैं। ये करने के बाद अगर इसमें डॉट डालना चाहते हैं तो, वैसे तो ये ऐसे भी बनेगा, अगर डॉट डालना चाहते हैं तो जो हमारी ये वेस्ट लाइन है, वेस्ट लाइन में डॉट का ऐड भी करेंगे। यहां से ये लाइन है जो आधा इंच यहाँ पर निशान लगाएंगे, आधा इंच यहाँ पर निशान लगाएंगे, तीन इंच, साढ़े तीन इंच ऊपर, साढ़े तीन इंच नीचे, टोटल सेवन इंच की हम डॉट का निशान लगाएंगे और इसको इस प्रकार मिला देंगे। ये ध्यान रखना है कि डॉट डालना कोई जरूरी नहीं है, बिना डॉट के भी हम Princess Cut kurti बना सकते हैं। अगर डॉट डालना चाहते हैं तो डॉट भी डाल सकते हैं। ये जो डॉट शो कर रहे हैं, ये जब cutting करेंगे तो यहां से सीधी कटेगी इस प्रकार, बिल्कुल ऐसे। डॉट डालने वाली सिचुएशन में क्या होगा, ये यहां से सीधा कटेगा, फिर ये डॉट कटेगी ऐसे ऐसे, फिर ये ऐसे सीधा कटेगा। वो कंडीशन होगी डॉट डालेंगे तो। अगर डॉट नहीं डालेंगे तो सिर्फ सीधा ही इस तरीके से ये प्रिंसेस कट कट हो जाएगा। इस ये हमारा बैक और फ्रंट कुर्ती का तैयार हुआ। अब हम स्लीव बनाएंगे। स्लीव लेंथ है हमारी सिक्सटीन इंच। फॉर्मेट स्लीव के लिए भी वही है, सीम अलाउंस और टर्निंग करना होता है cutting करते वक्त, क्योंकि आर्म होल को अटैच करने के लिए और स्लीव को टर्न करने के लिए मार्जिन चाहिए होता है। ये हमारी फुल स्लीव लेंथ है यहां से यहां तक, फोल्ड साइड है ये। स्लीव की जो विड्थ निकालनी है वो हम फॉर्मेट के हिसाब से निकालते हैं। जितनी हमारी आर्म होल है उसमें डेढ़ इंच प्लस करते हैं। Sleeve length जितना आर्म होल है, आर्म होल हमारा साढ़े सात इंच है आर्म होल, या फिर chest divide by four minus one inch, arm hole plus one point five डेढ़ इंच। आर्म होल हमारा साढ़े सात इंच है, डेढ़ इंच जमा किया नाइन इंच। साढ़े सात हमने यहां पर लिया आर्म होल, डेढ़ इंच प्लस किया तो नाइन इंच। हम यहां पर विड्थ का निशान लगाएंगे। ये हमारी ओपन साइड है। यहां से गोलाई करने के लिए डाउन आएंगे हम, chest divide by twelve plus one inch is equal to four inch. यहां पर हम फोर इंच डाउन आएंगे, निशान लगाएंगे और ये जो फोर इंच डाउन आई है इसको उठाते हुए और ये इसको मिला देंगे। फ्रंट के लिए यहां से पौना इंच आगे आएंगे और लाके इससे मिला देंगे। ये मिलाने के बाद बॉटम हमारी टेन है, बॉटम का हाफ करेंगे प्लस वन पॉइंट फाइव डेढ़ इंच। बॉटम का हाफ किया पांच इंच प्लस किया डेढ़, साढ़े छह इंच। साढ़े छह इंच पर हमने यहाँ पर निशान लगाना है और जो हमने डाउन किया है शेप के लिए उसको यहां पर मिलाना है। ये हमारी स्लीव तैयार हुई। यहां पर हमने जितना हम हिप लेते हैं उतना भी ले सकते हैं, या फिर जितनी हमारी हिप लाइन आई साढ़े ग्यारह उसमें एक इंच प्लस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक इंच प्लस करके विड्थ ली साढ़े बारह। यहाँ पर हमारी हिप आई थी यहां से यहां तक वेस्ट हमारी निकल करके आएगी साढ़े दस इंच। एक चीज का जरूर ध्यान देना है, अगर ये डॉट डालेंगे तो हम डॉट का ऐड करेंगे इसमें इस प्रकार। ये हमारी Princess Cut kurti की drafting बनकर तैयार हुई।